नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम ID लगाना सीखेंगे, कैसे हम AWPL में id लगाते हैं। तो दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख सकते हो, बिकम ए डायरेक्ट सेलर, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे, कुछ समय के बाद प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद एक Registration form खुलेगा। इसमें आप देख सकते हो date of joining, free joining. यहाँ पे अब नाम डालेंगे हम, यूजर का नेम अनिल कुमार गुप्ता, ये हमने नाम फिल कर दिया। उसके नीचे हम जाते हैं, अब इनके फादर का नेम डालेंगे जो कि काशीनाथ गुप्ता, इनके फादर का नेम है। अब इसके बाद हम नीचे डेट ऑफ बर्थ सेक्शन में जाएंगे। यहाँ से इसको इरेज भी कर सकते हैं और कैलेंडर के द्वारा भी फिल कर सकते हैं, हालांकि हम इरेज करके भरेंगे। डेट ऑफ बर्थ इनका है 8/6/1975। अब नीचे में जाते हैं, सेक्स में मेल हैं, एड्रेस, इनका हम एड्रेस भर देंगे, विलेज प्लस पोस्ट लहरी, और अच्छे से हमको विलेज देख लेना है, आधार कार्ड के पीछे क्या विलेज दिया है, क्या पोस्ट दिया है, क्या थाना दिया है, अच्छे से नाम फिल करना होता है। और आधार कार्ड पे कैंडिडेट का भी क्या नाम है ये भी अच्छे से फिल करना होता है। कोचस हमने भर दिया। अब इसके बाद नीचे हम चलेंगे, स्टेट कोचस है आपको बिहार में, बिहार हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद सिटी हमारा हो जाएगा कोचस। पहले से देखिए फॉर्म भरा हुआ है इसीलिए दिखा रहा है। अब डिस्ट्रिक्ट है इसका रोहतास। रोहतास हम नीचे ड्रैग कर कर जाएंगे, देखेंगे रोहतास किधर है, नालंदा, पटना, पूर्णिया, हाँ रोहतास हो गया। अब इसके बाद हम जहाँ स्टार मार्का है उन्हीं को हम फिल करेंगे क्योंकि वो मैंडेटरी है। अब कोचस का जो पिन कोड है वो हम भर देंगे। इसका पिन कोड है 821112। देखिए दोस्तों, डेट ऑफ मैरिज पर स्टार नहीं लगाया हुआ है, इसको हम छोड़ भी सकते हैं और यदि शादी हो गई तो भर भी सकते हैं, और आप नहीं इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो नहीं भर सकते हैं। मोबाइल नंबर भर के हम आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद हम नीचे देखते हैं को अप्लीकेंट्स के डिटेल। यहाँ हम इस कैंडिडेट के को अप्लीकेंट्स का नाम लिखेंगे।
वही नॉमिनी जिसको कहा जाता है, नॉमिनी नेम। हमने नाम भर दिया काशी नाथ गुप्ता, काशीनाथ गुप्ता भर दिए हम। अब इनके बीच और कैंडिडेट का, कैंडिडेट और इनके बीच क्या रिलेशन है, तो ये इनके फादर हैं। नीचे डेट ऑफ बर्थ है, तो यहाँ हम इनके फादर का डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, ना कि कैंडिडेट का, फादर का भरेंगे। इनका हमने डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर भर दिया। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद हमको सेव बटन पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करते ही देखिए ओटीपी सेंड होगा, जो नंबर आप भरे हैं मोबाइल का, ओटीपी आ गया चौबीस इक्कीस, पहले से भरा हुआ है। हम यहाँ पर फिर सेव करेंगे। सेव करने के बाद देखिए चेक बॉक्स बना हुआ है, उस चेक बॉक्स पे हमको क्लिक करना है और क्लिक करके फिर सेव बटन पे भी क्लिक कर देना है। तो हम करते हैं बारी बारी। ये हो गया हमारा सेव पर क्लिक। थोड़ी देर प्रोसेस होगा और उसके बाद एक फिर पॉपअप खुला, उसमें हमको योर लॉगिन ID और पासवर्ड, देखिए पासवर्ड डिफ़ॉल्ट है, एडमिन में ए कैपिटल है वन टू थ्री। ये हम स्क्रीनशॉट ले रहे हैं नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। अब हम यहाँ पे इसको ओके कर देंगे। देख लीजिए पासवर्ड और लॉगिन बढ़िया से टी माइनस करके है, है ना, पासवर्ड बाय डिफ़ॉल्ट होता है। इसके बाद हम इसको ओके करेंगे। दोस्तों जैसे ही हम ओके करेंगे, ओके करते ही एक स्क्रीन खुलेगा लॉगिन करने वाला। देखिए प्रोसेस होना चालू हो गया, ये आ गया। यहाँ जो तीन लाइनें बनी हुई हैं उस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही एक ऑप्शन आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्क्रीनशॉट ले रहे हैं इन फ्यूचर वर्क के लिए। यहाँ पर अब हमको बिकम ए डायरेक्ट सेलर पे नहीं, लॉगिन पे क्लिक करना है। हमने लॉगिन पे क्लिक करना है। यस, लॉगिन पे हम क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही लॉगिन का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे हम जो हमको पॉपअप में दिखाई दिया था टी माइनस, वो हमको फिल करना है। हम इसको भरेंगे T minus E seven eight sorry B one E nine. उसके बाद हम पासवर्ड फिल करेंगे जिसमें कि बाय डिफ़ॉल्ट है, एडमिन में ए कैपिटल है, उसके बाद वन टू थ्री। अब हमने यहाँ सबमिट किया। सबमिट करते ही थोड़ी देर प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद एक नया स्क्रीन आएगा आपके विंडो पे, आप देख सकते हो प्रोसेसिंग चालू हो गया और यहाँ पे आ गया अपलोड योर केवाईसी डॉक्यूमेंट। जी हाँ दोस्तों, ये हमको बहुत सावधानीपूर्वक भरना होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में पैन कार्ड के लिए आया हुआ है। यदि पैन नहीं है तो आप आधार कार्ड से काम चला सकते हो। आधार कार्ड का यहाँ नाम दिया हुआ है अनिल कुमार गुप्ता। आधार नंबर आपको मैनुअली फिल करना है, उसके बाद चूज कर लेना है आधार। एड्रेस प्रूफ आप देख सकते हो, एड्रेस प्रूफ में आप क्या दे सकते हो, आधार दे सकते हो, electricity bill, voter card, ration card, DL, passport, ये सारा चीज़ दे सकते हो। सॉरी, सारा नहीं, इनमें से किसी एक को देना है। और जो भी आप फिल कर रहे हो रेडियो बटन पर क्लिक करके उस फाइल को चूज करके अपलोड कर देना है। उसके बाद आप नीचे देख सकते हो एज प्रूफ। एज प्रूफ में भी आप क्या दे सकते हो, तो इनमें से कोई एक, या तो PAN card, marksheet, voter card, Aadhaar card, DL और बर्थ सर्टिफिकेट, इनमें से किसी एक पे क्लिक करके वो हार्ड कॉपी हमको अपलोड करना होता है। फिर आगे चलते हैं फ़ोटो आइडेंटिटी। फ़ोटो आइडेंटिटी में देखिए दोस्तों, वोटर कार्ड है, आधार कार्ड है, डीएल है, पासपोर्ट है। तो इनमें से कोई एक चूज करके, जैसे हम ऊपर में चूज किए हैं उसी तरह उसकी हार्ड कॉपी को इसमें अपलोड कर देना होता है। अपलोड करने के बाद हम नीचे चलते हैं। नीचे जाते ही हमको क्या करना है, अपलोड केवाईसी पे क्लिक कर देना है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना काम। चलिए देखते हैं। आधार कार्ड हम ले रहे हैं, आधार नंबर हम यहाँ पे मैनुअली फिल करेंगे। ये हमने क्लिक किया उसमें और हम आधार नंबर डालना चालू कर दिए। आधार नंबर मेरा five six zero triple eight, उसके बाद है six eight five five seven seven. हम फाइल को चूज करेंगे जो भी हमने गैलरी में सेव की हुई है। एक चीज़ और है दोस्तों ध्यान रखने वाली बात, जब भी हम ID लगा रहे हैं किसी बंदे का, तो सबसे पहले हमको ज़रूरी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको एक कागज़ पर लिख लेना होता है। जैसे आधार सिर्फ है मेरे पास, तो आधार पे क्या नाम है, उनके पिताजी का क्या नाम है, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आधार नंबर क्या है, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एड्रेस और स्पॉन्सर ID भी आपको चूज कर लेना है। और पहले ही डिसाइड कर लेना है कि आपको उसके बोनस में डालना है या इंसेंटिव में डालना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा। हमने फाइल अभी चूज किया है गैलरी से। फाइल चूज करने के बाद आपको विंडो पे दिखाई देगा जो भी हम आधार लिए हैं, देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है, दिख रहा है आपको जी। तो देखिए नीचे में एड्रेस प्रूफ में भी वही दिखाई दे रहा है, एज प्रूफ में भी वही दिखाई दे रहा है, फोटो आइडेंटिटी में भी सेम आधार कार्ड ही दिख रहा है। तो इट्स ओके. चलते हैं ऊपर में। लेकिन एक चीज़ यहाँ नोट करने वाली बात है दोस्तों, एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड का फ्रंट ये सही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आधार कार्ड का बैक होगा, क्योंकि आधार कार्ड के बैक साइड में ही कैंडिडेट का एड्रेस दिया रहता है। तो हम फिर से फाइल में जाएंगे, गैलरी में जाएंगे और हम आधार कार्ड का जो भी बैक साइड का स्क्रीनशॉट लिए हैं उसको चूज करके इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होने के बाद हमारा वो फाइल इसमें दिखाई देने लगेगा। देखिए आप, प्रोसेसिंग हो रहा है, ये हमने स्क्रीनशॉट लिया है दोस्तों। हाँ देखिए दोस्तों प्रोसेसिंग हो गया, आप देख सकते हो इसमें ये आधार कार्ड का बैक साइड का फ़ोटो है। इन सब चीज़ों को बहुत ही सावधानी से देखना है। अब यहाँ देखिए एज प्रूफ, एज प्रूफ में बैक साइड का फ़ोटो ये तो रॉन्ग है, हाँ इसको हमको करेक्शन करना है। तो इसमें भी हम चूज फाइल पर जाएंगे, गैलरी में जाएंगे और जहाँ भी हमने फाइल रखा है उस ऑप्शन को चूज करके हम वहाँ पे उसको एक्सेस कर लेंगे। It's very simple. ये किसी का फ़ोन आ रहा है, हम फ़ोन हटा देते हैं अभी फ़िलहाल में। ये हो गया, फ़ोटो आइडेंटिटी भी हमारा सही है। अब दोस्तों हमको अपलोड के वाई सी पर क्लिक करना होता है, ठीक है। ये देखिए फिर से फ़ोन का पॉपअप आ गया है, इसको हमको हटाना होगा। अपलोड के वाई सी पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये स्क्रीनशॉट हमने ले लिया इन फ्यूचर यूज करने के लिए दोस्तों। अपलोड के वाई सी पर क्लिक करने के बाद एक मिनट दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेने दीजिए, हो गया स्क्रीनशॉट। जैसे ही अपलोड के वाई सी पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद एक नया विंडो खुलेगा एग्रीमेंट का। आप देख सकते हो दोस्तों स्क्रीन पर, हम इसको जूम भी करेंगे। एग्रीमेंट है ये, हाँ, जिस कैंडिडेट का हमने फॉर्म फिल किया है वो कंपनी के साथ उसका एग्रीमेंट होगा। और एग्रीमेंट ये किसका हुआ है तो आप देख सकते हो ये मिस्टर अनिल कुमार गुप्ता का एग्रीमेंट हुआ है। ये मोबाइल व्यू है दोस्तों, इसीलिए आपको छोटा-छोटा दिखाई दे रहा है। नीचे में दोस्तों चेक बॉक्स बना हुआ है, एक बटन भी है, थोड़ा सा जूम कर देते हैं हम। I accept, accept करने के लिए बना हुआ है इस एग्रीमेंट को। क्लिक करके हमको नीचे बने हुए बटन पे क्लिक करना होता है। क्लिक कर दिए हम, उसके बाद उस बटन पे भी क्लिक कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, जहाँ हमने रेड सिग्नल दिखाया उसी पे हमको क्लिक करके, क्लिक करने के बाद एक प्रोसेस होगा। और दोस्तों यहीं पर आपको आएगा कि ये आप इस बंदे को आप बोनस में डालना चाहते हैं कि इंसेंटिव में डालना चाहते हैं। इसके अलावा स्पॉन्सर ID इनका क्या रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो हम यहाँ पर स्पॉन्सर ID भरेंगे। इसीलिए हम पहले बोले थे कि आपको कागज़ पर स्पॉन्सर ID भी लिख लेना होता है और डिसाइड कर लेना होता है कि आपको बोनस में डालना है या इंसेंटिव में डालना है।
क्लियर है ना दोस्तों? तो हम यहाँ पर स्पॉन्सर ID फिल करते हैं, देखिए, और हमने यहाँ स्पॉन्सर ID प्रदीप कुमार जी की डाल दी, पहले से ही चूज की हुई है, और ये हो गया स्पॉन्सर ID. जैसे ही हम स्पॉन्सर नेम पे क्लिक करेंगे, प्रदीप कुमार जी, प्रदीप कुमार जी का ये स्पॉन्सर ID है और ये उनका नाम है। अब उनके एस ए ओ मतलब बोनस, एस जी ओ मतलब इंसेंटिव, तो हम एस ए ओ में डालेंगे, बोनस में डालेंगे, और यहाँ पे हम सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम सबमिट करेंगे हमको एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, उसमें जी हाँ दोस्तों, कैंडिडेट का यूज़र ID, स्पॉन्सर इनके कौन है और यूज़र का पासवर्ड क्या है, ये सारा चीज़ हमको डिटेल्स मिल जाएगा। आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कागज़ कल कागज़ पे लिख भी सकते हो। इसके अलावा ये आपके मोबाइल पे मैसेज के रूप में भी आता है, लेकिन रिस्क क्या लेना है, हमको स्क्रीनशॉट ले लेना है, है ना, या कागज़ पे लिख लेना है हमको, क्योंकि अभी हम तुरंत इसको लॉगिन करके चेक करेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ ओके किया, ओके करते ही हमारा विंडो चला जाएगा और होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे हम फिर से लॉगिन करेंगे। दोस्तों एक बार लॉगिन आपने किया था, जो कि टेम्प्रोरी ID और पासवर्ड आया था कैंडिडेट का, तो वहाँ करने के बाद एग्रीमेंट आया, एग्रीमेंट के बाद स्पॉन्सर कौन होगा हमारा उसको हम फिल किए। यहाँ पे हम फिर से लॉगिन करेंगे। ये हमारा एक्चुअल लॉगिन ID पासवर्ड है जो हमको इस कंपनी के साथ हमेशा के लिए इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों हम अपना यूज़र ID और पासवर्ड डालेंगे, zero one six nine six zero two, password हमने डाल दिया चौदह सौ चौरासी। ठीक है दोस्तों, सबमिट किए। सबमिट करने के बाद एक विंडो आया, शुरू शुरू में ये आता है, फिर उसके बाद नहीं आएगा। यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करके सबमिट करेंगे। हाँ, ये हमेशा विंडो आएगा। इसमें इंटर पैनल पर जाकर इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद हमको एक और विंडो आएगा। प्रोसेसिंग हो रहा है दोस्तों। हाँ, अब हमारा विंडो आ रहा है, आ गया। यहाँ पे हम, ये फोटो गैलरी का है, ये जो तीन बटन हैं इस पर क्लिक करेंगे। देखिए अनिल कुमार गुप्ता, इनका फॉर्म फिलअप हो चुका है, है ना। डैशबोर्ड पे भी हम जाकर देख सकते हैं स्टेटस। फिलहाल में अभी तो सब रेडी होगा स्टेटस, केवाईसी भी अभी पेंडिंग ही होगा, फिर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं, है ना। देखिए दोस्तों स्टेटस रेड है इनका, केवाईसी स्टेटस अभी पेंडिंग है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आप फॉर्म भर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।